Hello guys, welcome back to my channel. So आज का वीडियो जो है वो Eyebrows पे होने वाला है। Eyebrow फिल कैसे करते हैं पाउडर प्रोडक्ट के साथ भी और जेल प्रोडक्ट के साथ भी, ये मैं आपको बताने वाली हूँ। सो, जिस तरह से मैं करती हूँ वो मैं आपको दिखा रही हूँ। ये पाउडर पैलेट जो है मेरे हाथ में मालियो की है एंड दूसरा प्रोडक्ट जो है वो जेल प्रोडक्ट है इन कलर का। सो, पहले मैं जेल से फिल करके बताऊँगी। जेल से फिल करने के बेनिफिट्स ये होते हैं, ये बहुत लॉन्ग लास्टिंग होता है। बेसिकली जब तक आप खुद नहीं हटाएंगे ये हटेगा नहीं। तो जितना लॉन्ग लास्टिंग प्रोडक्ट होगा उतना अच्छा होता है। सो स्टार्ट करते हैं फिलिंग। मैं आ, ये ब्रश यूज़ कर रही हूँ, काइली का ही अमेज़ोन से परचेज़ किया था बहुत पहले, बहुत पुराना ब्रश है और इससे बहुत बड़ा है। अगर आप बिगनर हैं तो इसे यूज़ ना करें क्योंकि ये मेस क्रिएट कर देगा। मेरे को इससे करने की आदत है तो मैं इसलिए ये यूज़ करती हूँ। सो मैंने इस पर हल्का सा प्रोडक्ट लिया, उसको ब्रश को रब कर दिया ताकि प्रोडक्ट पूरे ब्रश पे डिवाइड हो जाए अच्छे से। एंड उसको रफली अपनी Eyebrow के शेप में, मैं ये जो है राउंड शेप में कर रही हूँ क्योंकि इससे आर्च बनाना बहुत मुश्किल है, बड़ा ब्रश है इसलिए। सो मैं जो भी हेयर लाइन है उसके अकॉर्डिंगली अपने ब्रश को चला रही हूँ, बस रफली, कोई एक्स्ट्रा लाइन क्रिएट नहीं करनी है। सो हम जो हमारी नेचुरल शेप है उसी को मेंटेन करेंगे ताकि वो जितना हो सके उतना ओरिजिनल लगे, आर्टिफिशियल लुक ना क्रिएट हो। सो इसको बस जो भी गैप्स हैं Eyebrow में, जहाँ पे भी आपको लग रहा है हेयर कम है, उसको फिल कर देंगे। जो इनर साइड है ब्रो की उसको बहुत लाइट सा फिल करेंगे ताकि वो ज़्यादा हैवी ना दिखे। सो ये ऑलमोस्ट डन हो गया और आप चेक कर सकते हैं रिजल्ट्स कितने विजिबल हैं। अगर आप नोटिस करेंगे तो साफ विजिबल रिजल्ट्स हैं। एक तरफ से फेस कितना बैलेंस्ड लग रहा है और दूसरी साइड आपको गैप्स दिख रहे होंगे।
तो यहाँ पे आप ब्राउ गेम समझ गए होंगे कि सिर्फ ब्राउ से ही आप कैसे पूरा लुक चेंज कर सकते हैं। अगर आप इन्हें हैवी कर देंगे तो यही आपका Makeup वर्स कर देंगे, और अगर आप इन्हें अच्छे से मैनेज कर लेंगे तो ये बेस्ट भी कर देंगी।
तो हम सेकंड भी फिल कर लेंगे। सेकंड मैं पाउडर से करूँगी, जो मैंने प्रोडक्ट दिखाया उसमें मैं अपने हेयर कलर के अकॉर्डिंगली जो है हम पाउडर प्रोडक्ट यूज़ करेंगे। सो मैं ब्लैक और ब्राउन को मिक्स करके यूज़ करूँगी।
हिमालय का है, इसके साथ ब्रश भी है, एंगुलर ब्रश, जो कि इस आर्च वाले लुक के लिए बहुत कंपलसरी है, इससे अच्छे से क्रिएट हो जाती है। सो एज uh, करने का तरीका सेम है, बस प्रोडक्ट डिफरेंट है।
सो, यहाँ पे एंगुलर ब्रश यूज़ करने का फ़ायदा ये होता है, छोटे छोटे स्ट्रोक्स में आप उसको उसी शेप में कलर को फिल कर सकते हैं गैप्स में। सो, यहाँ पे मैं वही कर रही हूँ, जो भी गैप्स है उसी ब्रश की शेप के अकॉर्डिंगली उस ब्रश को वहाँ पे एडजस्ट कर रही हूँ ताकि वहाँ पे वो प्रोडक्ट अच्छे से फिट हो जाए। सो, यहाँ पे आप देख चेक कर सकते हैं, आज जो है ऑलरेडी शेप मैंने थोड़ी सी ऊपर से डेवलप की है क्योंकि वो पहले नहीं थी। तो आप अगर आपको यहाँ जो आउटर कॉर्नर है वहाँ से लॉन्ग भी करनी है तो आप वहाँ से भी ड्रैग करके उसको बड़ा दिखा सकते हैं।
होप ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा please like, share, comment and subscribe to my channel.